Pakistan में जारी राजनीतिक उठापटक के बीच रूस की भी एंट्री हो चुकी है। रूस ने Imran Khan के आरोपों का समर्थन करते हुए कहा है कि अमेरिका Pakistan की राजनीति में हस्तक्षेप कर रहा है। रूस का कहना है कि अमेरिका Imran Khan को मॉस्को दौरा करने की सजा दे रहा है। देखिए रिपोर्ट। रूस ने Pakistan के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप कर अमेरिका की निंदा की है। रूस का कहना है कि प्रधानमंत्री Imran Khan वॉशिंगटन का आज्ञाकारी नहीं होने की कीमत चुका रहे हैं। इमरान को इस साल फरवरी माह में रूस आने के लिए दंडित किया जा रहा है। दरअसल Pakistan के प्रधानमंत्री Imran Khan ने रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से 24 फरवरी को मुलाकात की थी। ये वही दिन था जब रूस ने यूक्रेन के खिलाफ सैन्य हमले की घोषणा की थी, जिसके बाद से अब तक युद्ध जारी है। रूस के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता मारिया जखारोव ने मामले में कहा है, मॉस्को की यात्रा रद्द करने की अमेरिकी दबाव के बावजूद इमरान ने यात्रा की थी। इस वर्ष 23-24 फरवरी को Imran Khan की मॉस्को की कामकाजी यात्रा की घोषणा के तुरंत बाद अमेरिकियों और उनके पश्चिमी सहयोगियों ने प्रधानमंत्री पर कड़े दबाव डालने शुरू कर दिए और यात्रा रद्द करने को कहा। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता का ये बयान ऐसे वक्त में आया है जब खान ने आरोप लगाए हैं कि अमेरिका इस्लामाबाद में सत्ता परिवर्तन का प्रयास कर रहा है। प्रवक्ता ने कहा, अपने व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए एक स्वतंत्र देश के आंतरिक मामले में शर्मनाक हस्तक्षेप का अमेरिका का ये एक और प्रयास है और उपरोक्त तथ्य इसकी गवाही देते हैं। इसके अलावा रूस के एक वरिष्ठ राजनयिक ने कहा कि घटनाक्रम को देखने पर इस बात में कोई संदेह नहीं कि वॉशिंगटन ने आज्ञा नहीं मानने वाले Imran Khan को दंडित करने का फैसला किया है। इससे ये भी पता चलता है कि इमरान के सत्तारूढ़ गठबंधन के कई सदस्यों ने 3 अप्रैल को अविश्वास प्रस्ताव से पहले पक्ष और गठबंधन बदलने का फैसला क्यों किया। गौरतलब है कि Pakistan में सियासी घमासान मचा हुआ है और राष्ट्रपति आरिफ अल्वी ने देश के प्रधानमंत्री Imran Khan की सिफारिश पर नेशनल असेंबली को भंग कर दिया है। इससे कुछ ही देर पहले नेशनल असेंबली के डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने प्रधानमंत्री के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव को खारिज कर दिया था, जिसके बाद से Pakistan में लगातार बवाल मचा हुआ है। Imran Khan ने दावा किया था कि उन्हें एक धमकी भरी चिट्ठी मिली है। ये चिट्ठी एक अमेरिकी राजनयिक ने Pakistan के राजदूत के जरिए भेजी है, जिसमें अमेरिकी राजनयिक ने Pakistan के राजदूत को चेतावनी दी थी कि यदि Pakistan के प्रधानमंत्री अविश्वास प्रस्ताव से बच गए तो इसके गंभीर प्रभाव होंगे। इमरान लगातार अविश्वास प्रस्ताव को विदेशी ताकतों की साजिश बता रहे हैं। हालांकि अमेरिका ने इमरान के दावों को सिरे से खारिज कर दिया था और अब मामले में रूस की एंट्री भी हो गई है, जिससे Pakistan में मचे सियासी भूचाल में नया ट्विस्ट आ गया है। ऐसी खबरें हम आपके लिए लाते रहेंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV.